Hello everyone and welcome back to Eynsomniacs Studios. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं best free DAW के बारे में। So let's get started. So guys, काफी बार एक कमेंट्स में एक क्वेश्चन पूछा जाता है, best DAW कौन सा है। उसके बाद थोड़ी सी कंडीशंस भी लगी होती हैं कई बारी, best free DAW कौन सा है। सो, आज इस वीडियो में एक मैं free DAW आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। आप में से बहुतों को इसके बारे में पता भी होगा एंड उससे ज़्यादा कई लोग शायद इसको यूज़ भी कर रहे होंगे। सो, कोई नहीं, खुलासा कर देते हैं। इसका नाम है studio one prime. Free software है एंड I think इनकी वेबसाइट पे मेंशन है कि ये एक best free software है, DAW है। सो, मैंने सोचा क्यों ना यार इसको भी चेक करा जाए। सो, जब मैंने इसको डाउनलोड करा, इंस्टॉल करा, सारी चीज़ें करी, सो, देखने में यार मेरे को भी काफ़ी अच्छा लगा। वैसे एक free DAW आपको और मिल जाएगा जो कि है Ableton Live Lite 10 version. सो वो अभी फ्री चल रहा है स्प्लाइस पे। उसकी I think date है थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2020। अगर इंटरेस्टेड हो सो जल्दी से जाके उसे भी आप डाउनलोड कर सकते हो। फ्री है यार, डाउनलोड कर लो, क्या प्रॉब्लम है। अगर टेंशन है कुछ कि नहीं समझ में आ रहा, सो मैंने वीडियो बनाई है, कार्ट में लिंक मिल जाएगा, जाके चेक कर सकते हो। और आज इस वीडियो में हम डाउनलोड करने वाले हैं जो स्टूडियो वन प्राइम है उसको। सो, यहाँ पे आज तो इसको डाउनलोड करेंगे, इंस्टॉलेशन में आपको सारी चीज़ें बताऊंगा, एक्टिवेशन, इंस्टॉलेशन सब कुछ बताऊंगा। आगे जाके अगर आप लोग मुझे सजेस्ट करोगे कमेंट कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताना। सो यहाँ पे मैं और भी इस पे वीडियोस लेकर आऊँगा। सो, बातों को यहीं पे कर देते हैं स्टॉप और सीधा चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। इंस्टॉल तो कर लें पहले। सो, सबसे पहले आपको ओपन करना है गूगल क्रोम एंड टाइप करना है स्टूडियो वन एंड यहाँ पे जो फर्स्ट लिंक आएगा उस पर करना है क्लिक। सो, यहाँ पे प्रीसोनस स्टूडियो वन की ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा सो that आप डायरेक्टली यहाँ पे चले जाओ। Then उसके बाद हमें यहाँ पे क्लिक करना है बाय now. Tension मत लेना, कोई भी प्रोडक्ट हम बाय नहीं करने वाले हैं। सो, यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे वर्जन्स आ जाएंगे जो कि प्रीसोनस हमें ऑफर करता है। Then आप देख सकते हो सबके साथ प्राइजेस भी हैं, लेकिन आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको थोड़ा सा करना है स्क्रॉल डाउन एंड यहाँ पे आप देख सकते हो studio one five prime price free and यहाँ पे लिखा है the best free DAW. So इसको कर देंगे add to cart, log in to checkout पे करेंगे क्लिक। सो यहाँ पे आपको एक अकाउंट क्रिएट करना होगा एंड अगर आप ऑलरेडी अकाउंट क्रिएट कर चुके हो सो यहाँ पे आपको लॉगिन करना होगा। सो मैं ऑलरेडी क्रिएट कर चुका हूँ अपना अकाउंट, सो मैं लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन पे करेंगे क्लिक। Then आपको क्लिक करना है प्रोसीड टू चेकआउट।
Thank you for your purchase. So यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने जो है इसको परचेज कर लिया है। कॉस्ट इसकी फ्री थी, बट एक प्रोसीजर होता है जो हमें फॉलो करना होता है। सो, यहाँ पे इनवॉइस भी आपको मिलेगी, सो that कि अगर आप यूट्यूब पे कुछ काम करते हो सो वहाँ पे आपको कोई भी किसी भी तरीके का कॉपीराइट स्ट्राइक ना आए। सो, यहाँ पे अब आप देख सकते हो, यहाँ पे मेरे पास ये है, ये आई थिंक डबल हो गया है, बट कोई नहीं। यहाँ पे किसको करेंगे क्लिक। स्टूडियो वन फाइव प्राइम मेरे अकाउंट में ऐड हो चुका है एंड आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास सीरियल की भी आ गई है। सो इसको कर लेता हूँ मैं कॉपी एंड अब इसको करेंगे download. So download Windows installer पे करेंगे क्लिक। बिकॉज मैं windows यूज़ कर रहा हूँ सो मैं windows इंस्टॉलर यूज़ करूँगा। अगर आप mac यूज़ कर रहे हो सो यहाँ से जाके आप शो ऑल सिस्टम्स पे क्लिक करोगे एंड यहाँ से आप mac के लिए भी डाउनलोड कर सकते हो। सो, यहाँ पे कुछ और भी हमें आई थिंक डाउनलोड्स मिलते हैं, show four bundle download. So इस पे करेंगे क्लिक एंड यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे को थोड़े बहुत साउंड्स लूप्स यहाँ पे मिलते हैं। सो इसको भी हम कर लेंगे डाउनलोड एंड आप सबका फाइल साइज यहाँ पे देख सकते हो। सो थोड़ा सा टाइम यहाँ पे लगने वाला है। सो, ये डाउनलोड होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट जो हमारा सेटअप है वो डाउनलोड हो चुका है। सो उसको करते हैं run. Okay, next, I agree, install, finish. So आप यहाँ पे वेबसाइट पे देख सकते हो जो एक्टिवेशंस हैं ये ज़ीरो आउट ऑफ फाइव हैं। दैट मीन्स इसको हम पांच बार एक्टिवेट कर सकते हैं, या फिर अगर आप बोल सकते हो सो हम पांच अलग-अलग सिस्टम्स पे इसको एक्टिवेट कर सकते हैं। सो डाउनलोड यहाँ पे अभी चल रहा है। सो इसको करते हैं मिनिमाइज एंड यहाँ से स्टूडियो वन ओपन कर लेते हैं। सो आप देख सकते हो डेस्कटॉप पे आइकन आ गया है स्टूडियो वन का, ओपन करते हैं। सो यहाँ पे I accept पे करना है क्लिक। देन उसके बाद हमें ईमेल आईडी एंड पासवर्ड जो था हमारा अकाउंट पासवर्ड वो यहाँ पे हमें एंटर करना है। लॉगिन पे करना है क्लिक। सो यहाँ पे हमें स्टूडियो वन को करना होगा activate. So second option choose करेंगे, activate my purchased version of Studio One. So basically ये हमने परचेज ही करा है, बट जो इसकी प्राइस थी वो फ्री थी। सो यहाँ पे प्रोडक्ट की को हम कर देंगे पेस्ट जो हमने पहले कॉपी करी थी। सो यहाँ पे सीरियल की पेस्ट कर दी है। अब मैं क्लिक करूँगा एक्टिवेट पे। Thank you, Studio One has been activated on this computer. So इसको करेंगे ओके एंड यहाँ पे आप देख सकते हो स्टूडियो वन हमारे पास इंस्टॉल हो चुका है हमारे सिस्टम पे।
सो, यहाँ पे जो हमने बंडल्स डाउनलोड करे थे आपको याद होगा यहाँ पे जो मैं डाउनलोड कर रहा था ये सारे बंडल्स। सो, ये यहाँ पे अगेन हमसे पूछ रहा है इंस्टॉलेशन के टाइम पे कि आपको वो इंस्टॉल करने हैं। सो, टोटल जो साइज़ है वो है 2.78 जीबी। सो आप देख सकते हो आपने ऑलरेडी अगर डाउनलोड कर लिए हैं सो आप यहाँ से जाके भी इनको इंपोर्ट कर सकते हो। एंड अगर आप चाहो सो आप यहाँ से भी इंस्टॉल कर सकते हो सिर्फ इस इंस्टॉल के बटन पे क्लिक करके। सो मैं यहाँ पे इंस्टॉल के बटन पे क्लिक कर देता हूँ क्योंकि ये ज़्यादा ईजी रहेगा। एंड आप देख सकते हो जितने भी यहाँ पे बंडल्स हैं, लूप, सैम्पल्स सारे यहाँ पे आपके डाउनलोड हो जाएंगे लिस्ट वाइज। सो यहाँ पे जितना भी कंटेंट है, डाउनलोडेबल कंटेंट है, वो इंस्टॉल हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हो the installed content will be available next time you start Studio One. Do you want to restart Studio One now? So अब इसको करते हैं रीस्टार्ट एंड सारे के सारे जितने भी इसमें पैकेजेस हैं वो इंस्टॉल हमें मिल जाएंगे। सो, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे स्टूडियो वन प्राइम हमारे सामने आ चुका है। सो, जल्दी से हम ओपन कर लेते हैं एक न्यू प्रोजेक्ट को। सो न्यू सॉन्ग पे करेंगे क्लिक। सो यहाँ पे ये हमसे पूछेगा किस टाइप की आपको टेम्पलेट चाहिए। सो मैं एम्प्टी सॉन्ग पे कर देता हूँ एंड ओके, एंड इसको करते हैं फुल स्क्रीन। सो यहाँ पे आ चुका है हमारे सामने स्टूडियो वन एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे 2020 एंड साथ में मेरा नाम भी आ रहा है। ये free software है, आप जल्दी से जाके इसको डाउनलोड करिए, इंस्टॉल करिए। एंड मैं ट्राई करूंगा इस सॉफ्टवेयर पे और भी मैं वीडियोस बनाऊं, ट्यूटोरियल्स बनाऊं, प्रॉपर एक playlist यहाँ पे मैं ऐड कर दूंगा अपने चैनल पे। सो गाइज यहाँ पे अगर बात करें मेरे ओपिनियन की कि मैं इसको कितनी रेटिंग दूंगा या फिर मेरे अकॉर्डिंग ये कैसा एक DAW है। सो गाइज देखो, सबसे पहली चीज़ फ्री मिल रहा है एंड उससे भी बड़ी चीज़ जो इसका GUI है, ग्राफिकल इसका यूज़र इंटरफेस है, वो काफ़ी अच्छा है। मतलब लगता है कि हाँ यार कुछ आप कर रहे हो, कुछ सॉफ्टवेयर आप यूज़ कर रहे हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एबल्टन की बात करूं, सो अगर आप काम करोगे आपको लगेगा यार ये मैं क्या यूज़ कर रहा हूँ, बट जैसे जैसे आप यूज़ करते रहोगे आपको मज़ा आएगा। लेकिन यहाँ पे स्टार्टिंग से जो बिगिनर लेवल से स्टार्ट करते हैं ना लोग, सो वहाँ पे उनको GUI से बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एक एग्जाम्पल लूँ, सो वो है FL Studio, कितने लोग अट्रैक्ट होते हैं ना। सो सेम इसी की तरह, आई I mean mean, उसी की तरह इसका ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस भी काफ़ी अच्छा है और काफ़ी काफ़ी सिंप्लीफाइड है। सो मेरे को काफ़ी सारी चीज़ें अच्छी लगी हैं। मैं सोच रहा हूँ कि इसको भी यूज़ करूँ, बट मेरा जो मेन DAW है वो तो एबल्टन ही है, बट फिर भी इसको ट्राई कर सकते हैं। और देखने में यार मेरे को सही में काफ़ी अच्छा लगा है। कई बार तो ऐसा लग रहा था कि क्यूबेस है। मैंने एक कम्युनिटी टैब में पोस्ट भी करा था जहां पे मैंने थोड़ा सा स्क्रीन आ रही थी, सो मैंने पूछा था ये DAW कौन सा है। सो काफ़ी सारे लोगों ने वहाँ पे सही जवाब दिया था स्टूडियो वन, लेकिन काफ़ी सारे लोगों ने वहाँ पे क्यूबेस भी बोला था क्योंकि दूर से देखने में थोड़ा सा कई बार ये क्यूबेस भी लगता है। सो यहाँ पे मैं बातें तो करता रहूँगा, आप लोग जल्दी से जाके इसको डाउनलोड करो, इंस्टॉल करो। काफ़ी सारे लोग वैसे यूज़ इसको कर रहे होंगे। सो आगे भी वीडियोस आएंगे और जिनको ये नहीं पता था वो कर देना वीडियो को लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। प्लस ये वीडियो जो है शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, सो that आपके फ्रेंड्स को भी पता चल जाए अगर नहीं पता हो तो। सो, चलो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।